देखिए, अपना जो क्षेत्रीय आकांक्षाएँ वाला जो पाठ चल रहा है कक्षा बारह के अंतर्गत, उसको अपन इस पीडीएफ के माध्यम से समझेंगे। नोट्स है ये शानदार NCERT की जो आपकी किताब चलती है, आपकी जो बुक चलती है। देखो, किताब में बहुत सारी चीजें हैं जो बिना मतलब की दे रखी है। मैंने यहाँ पे नोट्स के तौर पे तुम्हें जो अच्छी अच्छी चीजें हैं वो समझाने के लिए ये पीडीएफ तैयार की है। इसको अपन यहाँ पे समझने का प्रयास करते हैं। तैयार हो ना? ठीक है, तो आओ। देखो, सबसे पहला अपना जो पॉइंट आता है वो है क्षेत्रीय क्षेत्रवाद। कि क्षेत्रवाद है क्या? क्षेत्रवाद है क्या? तो अपन क्षेत्रवाद के बारे में थोड़ा सा समझने का प्रयास करेंगे कि क्षेत्रवाद है क्या। तो देखो, हालाँकि समझाने को जो भी चीजें होंगी अपन पाठ में समझ चुके हैं, लेकिन क्षेत्रवाद के बारे में और समझते हैं। क्षेत्रवाद का अर्थ क्या है? तो क्षेत्रवाद किसे कहते हैं? किसी ऐसे छोटे से क्षेत्र से मतलब है इसका जो किसके आधार पर, भाषा के आधार पर, या फिर धर्म के आधार पर, या फिर अपन कहे भौगोलिक क्षेत्र के आधार पर। किसके आधार पर बताओ? हाँ, जैसे एक भौगोलिक क्षेत्र होता है कि भाई ये यहाँ के रहने वाले हैं, उनके आधार पर भौगोलिक, सामाजिक अथवा ऐसे ही अन्य कारकों के आधार पर अपने पृथक, पृथक का मतलब होता है अलग, पृथक का मतलब क्या होता है बताओ? अलग, अलग अस्तित्व के लिए प्रयत्नशील है। मतलब वो अपना अलग से ही एक अस्तित्व स्थापित करना चाहते हैं। अगर एक साथ रह रहे हैं तो वो अलग से बसना चाहते हैं। जैसे तुमने देखा होगा आज के दौर पे बहुत से गा, गाँव बड़े बड़े थे, बहुत बड़े गाँव थे। बड़े गांवों में देखे होंगे तुमने, कई लोग हैं जो गाँव छोड़कर खेतों पर रहने लग गए। देखा है नहीं देखा है? उनके गांवों में पुराने घर बने हुए हैं, ठीक है, वो पुराने घर कई सालों से पड़े हुए हैं। गांवों में से दूर जाकर उन्होंने खेतों के आसपास जाए, जहाँ उनके पास सुविधाएँ हैं, पानी की व्यवस्था है, खेत है, चारागाह की व्यवस्था है, वहाँ पर रह के बसने लग गए। धीरे धीरे देखा उन्होंने वहीं खेतों के आसपास और ज्यादा घर बना लिए और वहाँ पर अब परिवार बस गए। अब वो मांग करते हैं कि भैया हमारे इतने घर बन गए हैं, हमें सुविधाएँ दे, हमें सड़क बनाओ, हमें विद्युत पहुंचाओ, हमें पानी की व्यवस्था करो। तो वो अपना अलग ही अस्तित्व स्थापित करने की बात करते हैं। ऐसे ही गांवों से ही धीरे धीरे एक बड़ा समूह बनता है और उसको कहते हैं क्षेत्र। उसको क्या कहते हैं? क्षेत्र। वो बड़े स्तर पर वो फिर इसी तरीके की मांगे करते हैं। देखो, अस्तित्व के लिए प्रयत्नशील है। इस प्रकार क्षेत्रवाद से अभिप्राय है कि राज्य की तुलना में किसी क्षेत्र विशेष से क्या करना, लगाव। लगाव का मतलब होता है जुड़ाव, ठीक है। तो ये बात आती है इसके अंतर्गत। आओ दूसरी पीडीएफ की ओर चलते हैं कि अपन दूसरी पीडीएफ हमारी क्या बोल रही है, उसकी तरफ चलेंगे। तो एक बार इसको शॉर्ट करते हैं, यहाँ से एक बार हटाना पड़ेगा और हटाने के बाद चलो यहाँ से हटा देते हैं कंप्लीटली, ठीक है। दूसरी पीडीएफ, दूसरी पीडीएफ की ओर चलते हैं।
कहीं से तो चलेंगे। हाँ अभी चलेंगे, रुको। रोक दी क्या? उसको रोक दे थोड़ी। हाँ उसको ही क्लिक करना। देखो तुम तो क्षेत्रवाद के बारे में अपन ने समझ लिया कि क्षेत्रवाद जो होता है वो अलग अलग भाषा के आधार पर, धर्म के आधार पर, भौगोलिक क्षेत्र के आधार पर जब पृथक अपने आप को पृथक मतलब पृथक अस्तित्व मतलब अलग से ही अपने अस्तित्व की बात करते हैं तो उसे कह सकते हैं अपन क्या? क्षेत्रवाद। अब देखो क्षेत्रवाद के क्या क्या इफ़ेक्ट होते हैं क्या क्या प्रभाव होते हैं, वो अपन देखते हैं यहाँ पे। तो क्षेत्रवाद के प्रभावों को अपन यहाँ देखने वाले हैं। तो देखो भारत की राज्य व्यवस्था को क्षेत्रवाद निम्न प्रकार से प्रभावित करता है। हमारे भारत की जो राज्य व्यवस्था है, राज्य व्यवस्था है, उसको क्षेत्रवाद किस तरीके से प्रभावित करता है? तो आइए कुछ पॉइंट देखते हैं। क्षेत्रवाद के आधार पर राज्य केंद्र सरकार से सौदेबाजी करते हैं। क्षेत्रवाद के आधार पर राज्य जो है वो केंद्र सरकार से क्या करते हैं? सौदेबाजी। अच्छा आप कहेंगे गुरुजी सौदेबाजी का मतलब क्या है? सौदेबाजी का मतलब होता है लेन देन करना। क्या करना? लेन देन करना। अब देखो, आपको पता है कि केंद्र सरकार जो बनती है वो राज्य सरकार से मिलकर बनती है। किससे मिलकर बनती है? आपने देखा हमारे राजस्थान में, वैसे अगर मैं टोटल बात करूँ, हमारी जो केंद्र सरकार बनती है वो लोकसभा की सीटों के आधार पर बनती है। किसकी सीटों के आधार पर बताओ? लोकसभा की सीटों के आधार पर बनती है। वर्तमान में लोकसभा की जो सीटें हैं वो कितनी है बताओ? अब ये 545 अलग अलग राज्यों में है ये, ऐसे नहीं है कि केंद्र सरकार में पूरी के पूरे, अलग अलग राज्यों में 545 सीटें हैं। जैसे हम बात करें हमारे राजस्थान में, अगर मैं बात करूँ राजस्थान में लोकसभा की सीटें हैं 25। कितनी सीटें बताओ? 25 है। अब ये 25 सीटें हैं, सौदेबाजी की बात कर रहे हैं अपन। यहाँ पे 25 सीटों में माना कि कोई पार्टी ने चुनाव लड़ा, जैसे अभी दो बड़ी पार्टी हैं कांग्रेस और बीजेपी। अब माना कि ज्यादा सीटें आई है, जैसे कि सबसे ज्यादा सीटें है यूपी में, सबसे ज्यादा सीट किसमें बताओ? यूपी में है, ठीक है। यूपी की बात करें तो यहाँ पे लगभग 80 सीटें हैं। कितनी सीटें हैं? 80 सीटें हैं, सबसे ज्यादा है। तो मतलब बात यह है कि ये जो राज्य है अलग पार्टी के जब जीत के आ जाते हैं तो क्या करते हैं कि सरकार को अपनी ओर मिलाने के लिए उनसे सौदेबाजी करनी पड़ती है। क्या करनी पड़ती है? सौदेबाजी, कि भैया तू इतने पैसे ले ले लेकिन मेरी पार्टी में आके मिल जा। तब ऐसे मिल मिल के जिसको बहुमत मिलता है वो ही केंद्र सरकार में क्या बना पाता है? अपनी सरकार बना पाता है। इसलिए क्षेत्र में जो भी अपनी पहचान बनाए रखता है वो चुनाव लड़ता है, और चुनाव लड़ने के बाद वो जीत जाता है, और जीतने के बाद वो जिसकी तरफ ज्यादा माहौल ज्यादा होगा उसी की तरफ वो झुक जाएगा, उसी से पैसे लेके वो उसकी तरफ मिल जाता है। तो तुमने ऐसा देखा होगा तो क्षेत्रवाद के आधार पर राज्य केंद्र सरकार से क्या करते हैं? सौदेबाजी, ये चीज़ हमने समझी। क्षेत्रवाद ने कुछ हद तक भारतीय राजनीति में हिंसक गतिविधियों को उभारा है, ठीक है। चुनावों के समय क्षेत्रवाद के आधार पर राजनीतिक दल उम्मीदवारों का चुनाव करते हैं और क्षेत्रीय भावनाओं को भड़काकर वोट प्राप्त करने की क्या करते हैं? चेष्टा। तुमने देखा होगा अभी जो भड़काने वाली बात चलती है वो धर्म के आधार पर वो ऐसा कर रहे हैं, वो संप्रदाय ऐसा कर रहा है, वैसा कर रहा है, लोगों को गुस्सा करते रहते हैं और लोगों को गुस्सा करने के बाद नेताएँ तो भाग जाते हैं और फिर जनता लड़ती मरती रहती है। होता है नहीं होता बताओ? जनता मरो, नेता थोड़ी मरने आते हैं, जनता ही लड़ाई लड़ती है, ठीक है। तो ऐसी हिंसक ये भाषण दे के जनता को भड़काते हैं और अपनी ओर आकर्षित करते हैं और उनसे लेते हैं वोट। क्या लेते हैं? वोट लेते हैं। नेता को चाहिए क्या बताओ? वोट। फिर बाद में जीतने के बाद जनता मरो चाहे कुछ भी हो, कभी आके देखते हैं क्या बताओ? नहीं आके देखते हैं, ठीक है। तुम जाओगे तो तुमसे कह देंगे भैया हम तुम्हें जानते ही नहीं है, जीत गए वो तो। तो इस तरीके की ये बातें हैं जो क्षेत्रवाद को क्या करती है? प्रभावित करती है। क्या करती है? प्रभावित करती है। आओ अगली ओर चलते हैं, अगली ओर चलेंगे, अगली पीपीटी की ओर चलेंगे यहाँ पे। तो देखिए अगली बात अपन करते हैं और क्या बढ़िया बातें हैं वो देखते हैं। क्षेत्र पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए। क्या लिखिए? जैसे तुम्हारे सवाल आ गया कि भैया क्षेत्र पर एक संक्षिप्त टिप्पणी लिखिए, क्षेत्र किसे कहा जाता है, क्षेत्र किसे कहते हैं, तो उसके बारे में आपको ये आंसर देना है। देखो क्षेत्र उस भूभाग को कहते हैं जिसके निवासी, जिसके निवासी क्या करते हैं वो देख लेते हैं अपन, ठीक है। जिसके निवासी बाद में है, कोई बात नहीं, बदल जाने। क्षेत्रवाद के आधार पर राज्य केंद्र सरकार से क्या करते हैं? सौदे। अच्छा बदल गया क्या? ये लो, अब तो आ गया, ये लो भाई, अब ठीक है। देखो क्षेत्र किसे कहते हैं? क्षेत्र उस भूभाग को कहते हैं जिसके निवासी, किसके निवासी? उस क्षेत्र के निवासी, उस क्षेत्र के निवासी। जैसे सामान्य भाषा, धर्म, परंपराएँ, सामाजिक, आर्थिक और राजनीतिक विकास आदि की दृष्टि से भावनात्मक रूप से एक दूसरे से क्या हुए हैं? जुड़े हुए हैं। क्या हुए हैं? अब तुम सो, सोचो तुम्हारे गाँव में क्या एक दूसरे से नहीं जुड़े हुए हैं क्या? अरे कोई भी धार्मिक प्रोग्राम होता है क्या पूरा गाँव भाग नहीं लेता है क्या? सब बढ़ चढ़ के काम करते हैं, सब बढ़ चढ़ के यहाँ पे परोसने का काम करते हैं। तो ये सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं, सब एक दूसरे से जुड़े हुए हैं। तो क्षेत्र जो होता है वो सब एक दूसरे के, वहाँ के जो निवासी है वो एक दूसरे से जुड़े होते हैं भावनात्मक रूप से। कैसे रूप से बताओ? भावनात्मक रूप से। ऐसे थोड़े जुड़े होते हैं कि भैया आ जाओ हमारे घर, आराम से तुम रोज रोज आओ, खाना खाओ, कोई दिक्कत नहीं है। नहीं, भावनाओं से अगर किसी कोई जा रहा है रास्ते से, वो गिर पड़ा है तो आप उठाओगे नहीं क्या?
आप तुरंत उठाओगे रहे मेरे गाँव का है ये तो, है या नहीं है, मेरे गाँव का है। कहीं लड़ाई हो जाती है तो तुम तुरंत बचा लेते हो, कहीं दूसरी जगह ये मेरे गाँव का है, तुमने इस पे हाथ कैसे उठाया, है या नहीं बताओ? क्योंकि उनके साथ हमारी जुड़ी हुई है भावनाएँ। क्या जुड़ी हुई है? भावनाएँ। भावनाओं को बोलते हैं इमोशंस। क्या बोलते हैं? इमोशंस। ठीक है, आगे आजा, दीवार के लग रहा है आगे किसक। हाँ, सरकारी बच्चे ऐसे ही बैठे होते हैं, दीवार को, दीवार के कोई लग गया ना तो उसकी हड्डी में पटेला बाँध दिया जाएगा ऐसा। ठीक है, हाँ है ना। तुम देखो आगे देखो, यह भूभाग सीमावर्ती राज्य कहाँ कहाँ पे होते हैं? एक क्षेत्र सीमावर्ती राज्य जो भी होते हैं, राज्य का एक या एक से अधिक भाग भी हो सकते हैं। भारतीय संदर्भ में प्रांतों तथा संघीय प्रदेश को क्या कह सकते हैं? क्षेत्र कह सकते हैं। प्रांतों का मतलब होता है वही राज्य। प्रांतों को वर्तमान में क्या बोलते हैं बताओ? राज्य। संघीय प्रदेश जो संघ शासित प्रदेश होते हैं उनको भी कह सकते हैं। तो ये बात भी आपको ध्यान रखनी है, ठीक है। उसके बाद आगे आओ, अगले और चलते हैं। अब एक अगला क्वेश्चन आ गया भाई, अगला क्वेश्चन क्या आ गया वो देखते हैं। क्वेश्चन क्या है बताओ? देखो, क्षेत्रवाद के उदय के प्रमुख कारण, किसके उदय के कारण बताओ? अब जैसे तुम्हें प्रश्न आ गया कि भैया क्षेत्रवाद के उदय के कारण क्या क्या है, क्षेत्रवाद उगता है तो कैसे उगता है, मतलब क्षेत्रवाद का उदय कैसे होता है। जैसे तुमने देखा कि एक नए पेड़ का उदय कैसे होता है, उदय का मतलब होता है जन्म, उदय का मतलब क्या होता है? जन्म। तो आप कहेंगे कि गुरुजी नए पेड़ का जन्म तो कोई बीज से ही होता होगा, किससे होता होगा? पहले फल, फल पका, पकने के बाद जो बीज निकला, बीज को हम ऐसी जो जगह है जो कि अंकुरित है, या फिर अपन देखेंगे कि ऐसी जगह है जो कि उपजाऊ है, वहाँ पे अपन डालेंगे बीज को और बीज अपने आप ही उग जाता है। ठीक है, हम उसमें कोई इंटरफेयर नहीं करते कि हम उसको देखते हैं कि भैया तू उग रहा है कि नहीं उगता, अपने आप ही उगता रहता है। ऐसे ही क्षेत्र, ऐसे ही अगर मैं बात करूँ तो क्षेत्रवाद का धीरे धीरे उदय होता है। क्या होता है बताओ? उदय, जन्म होता है। अब कैसे होता है, उसके कौन कौन से कारण है वो देखिए। देखो, क्षेत्रवाद के लिए सबसे जो इंपॉर्टेंट कारण है वो आर्थिक असंतुलन है। क्या है बताओ? आर्थिक असंतुलन। अच्छा, आर्थिक असंतुलन का मतलब अपन नॉर्मल सोचे, इसकी भाषा को छोड़ दे भैया तेरी भाषा को नहीं पढ़ रहे हम। क्या कह रहे हो गुरुजी? अच्छा, तो आर्थिक असंतुलन की अगर मैं बात करूँ तो अपनी, अपन को रोजगार नहीं मिल रहा है, सरकार अपन को बराबर से क्या नहीं दे रही है।
रोज़गार नहीं दे रही है तो पैसे की कमी तो आएगी आएगी या नहीं आएगी? जैसे सरकार ने बहुत सारी योजनाएँ चला रखी है, जैसे मनरेगा, क्या चला रखी है? अब भैया मनरेगा का मतलब ये है कि अगर आपके पास कोई रोज़गार नहीं है तो आप सरकार से मांग कर सकते हो रोज़गार की। किसकी बताओ? रोज़गार की। मनरेगा के माध्यम से आपको रोज़गार मिल सकता है, मस्ट्रॉल पे जा सकते हो, आराम से अपनी जॉब कार्ड को ले जा सकते हैं, नाम दर्ज करवाइए और आपको काम मिल जाएगा। लेकिन सरकार काम नहीं दे रही है तो ऐसी स्थिति में आर्थिक असंतुलन पैदा हो जाता है। क्या पैदा हो जाता है? आर्थिक, कि भैया सरकार ने घोषणा कर करके बहुत सारी योजनाएँ चला दी रोज़गार की, लेकिन रोज़गार दे नहीं रही है। तब हम क्या करते हैं कि आंदोलन करते हैं और ऐसी स्थिति में ये असंतुलन पैदा हो जाएगा। आर्थिक का मतलब अर्थ के अंदर पैसा ही आ जाता है। क्या आ जाता है बताओ? पैसा। तो देखो <clears throat> यार गुरु जी वो रिकॉर्ड चल रही है यार, <laughs> उसमें फिर कट करने में बहुत वक्त लग जाता है। हाँ, उस इसको ले जाओ आप, ले ले विवेक जी डिस्टर्ब कर जाते हैं, है? पहले बंद कर दी, बोला मैं जाओ, सही बता, ठीक है कोई चलो आओ। तो देखो आर्थिक असंतुलन समझ में आया थोड़ा थोड़ा समझ में आया क्या? सरकारी स्कूलों में बहुत, मैं बता देता हूं, चलने दो उसको। सरकारी स्कूलों की स्थिति ये है, या तो मास्टर पढ़ाएँगे नहीं, और पढ़ाते हैं कोई बात नहीं, ठीक है, पढ़ाते हैं तो नए नए टीचर आते हैं, उनसे क्या बोलते हैं, बस दस दिन ही पढ़ाएगा तेरे को देख लेंगे हम, ऐसा होता है ना, है ना। अब यार इतनी अच्छी सी पीपीटी बना के अब कोशिश कर रहे हैं, चलने दो ना यार, क्या दिक्कत है, है या नहीं बताओ? तो वो चीजें हैं, कोई ना, बढ़िया लग रहा है ना। ये जो क्लास है तुम इसको बाद में भी देख सकते हो। कौन सी वाली वो नहीं डाली है क्या? वो ऐसे उस दिन टुकड़े में बनवा दी, दो टुकड़े बन गए, अब उसको जोड़ने को टाइम नहीं मिल रहा है। हाँ कोई बात नहीं, अब इसमें टुकड़े नहीं होने चाहिए, बस देखते हैं। तो अपन आर्थिक असंतुलन के बारे में समझते हैं थोड़ा सा। अब आर्थिक असंतुलन वहीं आएगा जहाँ पे गरीबी होगी। जहाँ पे क्या होगी बताओ भाई? जिनके पास पैसे है उनको तो आर्थिक दिक्कत ही नहीं है, उनके पास तो खूब अथाह भंडार पैसा है, उनको तो कोई टेंशन ही नहीं है। तो देखो आर्थिक असंतुलन क्षेत्र विशेष के लोगों की यह धारणा है कि पिछड़ेपन के कारण, किसके कारण बताओ? पिछड़ेपन के कारण उनके साथ क्या हो जाता है बताओ? भेदभाव। मैंने कहा ना कि रोज सरकार ने घोषणाएँ तो कर दी है लेकिन क्या नहीं दे रही है?
रोज़गार नहीं दे रही है, भेदभाव कर रही है। एक जगह तो रोज़गार बढ़िया दे रखा है, एक जगह दे ही नहीं रखा है। तो ऐसी स्थिति में हो जाता है क्या? क्षेत्र विशेष पर भेदभाव हो जाता है। क्या हो जाता है? भेदभाव। तो भेदभाव किया जा रहा है तथा उनके आर्थिक विकास की उपेक्षा की जा रही है। उनके आर्थिक विकास की क्या की जा रही है? उपेक्षा की जा रही है। यह भावना भी क्षेत्रवाद को क्या देती है? बढ़ावा देती है। तो एक कारण तो आप ये बता सकते हो। कौन सा कारण दे बता सकते हो? आर्थिक असंतुलन। बता दोगे ना? ठीक है। दूसरा कारण है भाषावाद। कौन सा वाद है? देखो भैया, हम तो बोल रहे हैं माना कि हमारी जो भाषा है वो ब्रज भाषा है। कौन सी भाषा है? खड़ी भाषा है। बोलते ना, कहाँ जा रहे हो, क्या कर रहे हो, रोटी खा ली का, फलानो ढिमकाना, ऐसे बोलते ना। इधर जाओगे थोड़ा सा माधोपुर की तरफ़ काई कर रहे हो, ऐसे बोलते ना। और कैसे बोलते हैं? अच्छा, ढूंढाड़ की तरफ़ जाओगे तो वहाँ अलग बोली है, ठीक है। मारवाड़ की तरफ़ जाओगे तो उनकी बोली को समझ ही नहीं पाते अपन। मेवाड़ की भाषा को अपने राजस्थान में ही ये समझो बहुत सारी बोलियाँ हैं, पचास तरह की बोलियाँ हैं अपने राजस्थान में, क्षेत्र विशेष के आधार पर। किसके आधार पर? क्षेत्र विशेष के आधार पर। तो भाषा के आधार पर भी लड़ाई होती रहती है, भाषा के आधार पर भी क्षेत्रों में क्या होती रहती है? लड़ाई होती रहती है। अब बड़े स्तर पे देखें तो राज्यों में लड़ाई होती है। जैसे मैंने बताया कि आंध्र प्रदेश पहला ऐसा राज्य था जिसने भाषा के आधार पर, किसके आधार पर? भाषा के आधार पर राज्य बनाने के लिए लड़ाई लड़ी थी सबसे पहले। किसने बताओ? आंध्र प्रदेश ने। तो वो तेलुगु भाषा के आधार पर एक अलग ही राज्य बना था। तो ये भाषावाद भी एक तगड़ा काम है जिसके कारण भी क्षेत्रवाद का उदय होता है। किसका उदय होता है? क्षेत्रवाद का। जैसे कि भारत में सदैव अनेक भाषाएँ बोलने वालों ने कई बार अलग अलग राज्य के निर्माण के लिए व्यापक क्या चलाए बताओ? आंदोलन चलाए, जिनमें सबसे पहले आंदोलन किसने चलाया था? आंध्र प्रदेश ने। पोट्टामी रामालू का नाम सुना होगा, कई दिनों तक उसने धरना दिया था और धरना देने के बाद उनकी क्या हो गई? मृत्यु हो गई। और जब जाके आंध्र प्रदेश को भाषा के आधार पर बनाया गया राज्य। तो यहाँ पे अपन को ध्यान रखना है। उसके बाद जातिवाद, किसके आधार पे बताओ? जातिवाद। भैया जिसकी ज़्यादा जाति होगी, मतलब जिसके अंतर्गत जौन सी ज़्यादा कास्ट के लोग होंगे, वो उसी आधार पर सीटों की बात करेंगे कि भैया हमारी जनसंख्या ज़्यादा है, इसलिए हमें सीट भी ज़्यादा आवंटित की जाए लोकसभा में, विधानसभा में। तो उसी के आधार पर वो अपना वर्चस्व बनाना चाहते हैं और फिर वो उसी के आधार पर अपना क्षेत्र भी बना लेते हैं। बनाते नहीं बनाते हैं? ऐसे तुमने अपने गाँव में भी देखा होगा कि भैया ये फलाने समाज का है, ये माली समाज का है, ये गुर्जर समाज का है, ये मीना समाज का है। आप देखेंगे कि भैया कि यार उस उस क्षेत्र में, उस गाँव में आपने देखा कि उस, उसमें केवल गुर्जर समाज के लोग रहते हैं, मीना समाज के लोग रहते हैं। उसमें भी आपने देखा होगा कुछ निचली जाति के लोग भी रहते हैं। अब जो थोड़ी सी लेवल की जो जाति है वो ज्यादा पढ़ लिख के नौकरी वाले हो गए, तो नौकरी वाले हो गए तो उनको अपने अधिकारों के बारे में ज़्यादा जानकारी है, तो ज़्यादा जानकारी है तो वो आए दिन कुछ ना कुछ मांग करते रहते हैं और वो उच्च पदों पर चले जाते हैं, चुनाव लड़ते हैं, नेता बन जाते हैं। अब इसमें भी दो वर्ग बन जाएँगे, एक तो निम्न वर्ग और एक उच्च वर्ग है। तो उच्च वर्ग वाले हैं वो थोड़ी सी अलग अलग मांगे करेंगे, निम्न वर्ग वाले वो पिछड़ते चले जाएँगे। तो इस आधार पे भी, जाति के आधार पे भी हमारे यहाँ पे भारत में किसका उदय होता है बताओ? क्षेत्रवाद का। देखो, जिन क्षेत्रों में किसी एक जाति की प्रधानता हो रही है, क्या बोला मैंने, किसी एक जाति ज़्यादा हो गई है, ज़्यादा जाति हो जाती है, वहीं पर क्षेत्रवाद का उग्र रूप देखने को मिल जा मिलता है। वो एक जाति जो है वो क्या है, अपने लिए कुछ अलग अलग मांगे करते हैं और मांग करने के बाद वो आंदोलन करते हैं। भाषागत विभिन्नताएँ मैंने बता ही दिया, अलग अलग भाषाएँ होती है, उसके आधार पर भी भारत में भाषा के आधार पर अनेक राज्यों का क्या हो गया है, निर्माण। अगला है राज्यों के आकार में असमानता। राज्यों का विशाल आकार भी क्षेत्रवाद को क्या देता है, बढ़ावा देता है। जस जैसे आकार के आधार पे हम बात करें तो हमारे भारत का सबसे बड़ा जो राज्य है वो तो राजस्थान है, लेकिन जनसंख्या नहीं है। लेकिन जन क्या नहीं है बताओ? जनसंख्या नहीं है। जनसंख्या सबसे ज्यादा यूपी में है। किसमें बताओ? यूपी में है। तो इसीलिए आकार में तो हमारा राजस्थान है, आकार में तो कौन सा बताओ? राजस्थान है। राजस्थान में लोकसभा की कितनी सीट है? ठीक है, और यूपी में जनसंख्या ज्यादा है, इसलिए यूपी में कितनी सीट है? अस्सी सीट है। तो सीटों का आवंटन भी जनता के आधार पर किया जाता है, जनसंख्या के आधार पर किया जाता है। समझ में आया? जहाँ पे ज्यादा जनसंख्या होगी वहाँ पे सीट भी ज्यादा होंगी। क्यों? क्योंकि वहाँ पर वोट देने वाले भी ज्यादा लोग होंगे, होंगे या नहीं होंगे? चुनाव लड़ने वाले भी ज्यादा लोग होंगे, इसलिए सीटों का आवंटन भी जनसंख्या के आधार पर किया जाता है, ना कि किसी आकार के आधार पे। आओ, प्रशासनिक कारण, कुछ प्रशासनिक कारण भी होते हैं। प्रशासनिक कारणों से भी विभिन्न राज्यों की प्रगति में अंतर रहा है। पंचवर्षीय योजनाओं के द्वारा भी राज्यों का समान विकास नहीं हुआ है। यह अंतर भी किसको बढ़ावा देता है? क्षेत्रवाद को बढ़ावा देता है। तो ये भी बात समझ में आ गई होगी। आई या नहीं आई बताओ? ठीक है, और अगले ओर चलते हैं अपन। अब यहाँ पे एक मिनट, यहाँ पे अपन देखेंगे और संतुलन क्या है, क्षेत्रीय संतुलन क्या है। क्षेत्रीय संतुलन का अर्थ भी समझ में आ जाना चाहिए। कभी-कभी दो नंबर का क्वेश्चन आ जाता है कि क्षेत्रीय संतुलन क्या है। असंतुलन का मतलब तो थोड़ा सा जानते ही होंगे। एक तो होता है संतुलन, एक तो क्या होता है संतुलन, और एक होता है असंतुलन। जैसे कि अपन देखते हैं कि कोई पा, पानी बह रहा है, क्या बह रहा है बताओ? पानी। बिल्कुल जमीन के लेवल में जा रहा है जब तो वो संतुलित बह रहा है, लेकिन वो जैसे ही जमीन से ऊपर अपने बाउंड्री को जैसे ही चढ़ेगा वो असंतुलित हो जाता है और बहुत बहाव के साथ बहने लगता है। और भी बहुत सारी चीजों को देख सकते हो। असंतुलन का मतलब जैसे कि मैं मोटरसाइकिल से जा रहा हूं, आगे कोई गाय आ गई है और गाय आगे के कारण मैं गिर पड़ा, क्या पड़ा बताओ? गिर पड़ा, मेरा असंतुलन बिगड़ गया, मतलब संतुलन बिगड़ गया, संतुलन बिगड़ रहा। पहले मैं बढ़िया ढंग से सीध में जा रहा था, अचानक से गाय आ गई, अचानक गाय आने के कारण गिर पड़ा, तो मेरा संतुलन बिगड़ गया और मैं गिर पड़ा, है या नहीं है? तो मतलब असंतुलित होकर गिर पड़ा, इधर उधर कहीं भी गिर पड़ सकता हूं, उसको कहते हैं असंतुलित। अब देखते हैं क्षेत्रीय असंतुलन के कारण क्या है। थोड़े थोड़े अपन इन शब्दों से ही कुछ आंसर दे सकते हैं आराम से। जैसे देखो, क्षेत्रीय असंतुलन का अर्थ यह है कि भारत के विभिन्न राज्यों तथा क्षेत्रों का विकास एक जैसा नहीं हो रहा है भैया, मतलब जो विकास है वो कैसा नहीं हो रहा है, एक जैसा नहीं हो रहा है। अब भाई यूपी में ज्यादा जनसंख्या है, है या नहीं बताओ? यूपी में ज्यादा जनसंख्या, राजस्थान में कम जनसंख्या है, तो ज्यादा पैसा कहाँ भेजा जाएगा सरकार द्वारा बताओ? यूपी में भेजेंगे, है या नहीं बताओ? तो यहाँ पे असंतुलन की स्थिति हो जाएगी। आप भैया राजस्थान वाले कहेंगे कि यार क्षेत्रफल में तो हमारा राज्य ज्यादा बड़ा है, जनसंख्या में नहीं है तो क्या है, पैसे हमें भी आने चाहिए। तो ऐसे टकराव की स्थिति हो जाती है और लड़ाई झगड़े की स्थिति हो जाती है। भिन्न भिन्न क्षेत्रों के विकास स्तर और लोगों के जीवन स्तर में पाए जाने वाले अंतर को ही क्या कहा जाता है, क्षेत्रीय असंतुलन कहा जाता है। भिन्न भिन्न क्षेत्र मतलब अलग अलग क्षेत्रों के विकास स्तर में और लोगों के जीवन स्तर में, ठीक है, पाए जाने वाले अंतर को ही क्या कहा जाता है, क्षेत्रीय असंतुलन। अब देखो तुम्हारे स्कूल में भी क्षेत्रीय असंतुलन देखने को मिल जाता है। कैसे? आप कहेंगे गुरुजी लड़कियों को तो साइकिल देते हो, छात्रवृत्ति देते हो, फलाना देते हो, ढिमकाना देते हो और पता नहीं क्या क्या देते हो, हमें तो कुछ देते ही नहीं है। फिर टकराव की स्थिति आ जाती है। हालांकि आप छोटे हैं इसलिए डिमांड नहीं करते हैं, लेकिन अभी टकराव की स्थिति आई थी राजस्थान में। अभी क्या है कि बीएसटीसी की जो भर्ती आती है ना, बीएसटीसी की, मतलब इससे थर्ड ग्रेड मास्टर बनते हैं। इसमें क्या किया कि अभी अभी लेटेस्ट लड़कियों को 50% सीट अलॉट कर दी कि जो भी पद आएंगे उनमें से 50% सीट किनके होंगी बताओ, स्पेशल लड़कियों की। पहले 30% हुआ करती थी, 30% से ही अचानक कितना परसेंट कर दिया, 50%। अब लड़के तो जो है इस 50% में क्या होते हैं कि लड़के जो 50% की अगर मैं बात करूं, इसमें भैया विकलांग भी आते हैं। इसमें कौन आते हैं, विकलांग भी आते हैं। इसमें सेना में जाने वाले जो रिटायरमेंट फौजी होते हैं वो भी इसमें आते हैं। तो आप सोचो फौजी भी ले गए, विकलांग भी ले गए। अब लड़कियां बहुत कम होती है जो फौज में जाती है, तो लड़की तो स्पेशली 50% में, जैसे कि 100 अगर सीट आई है तो लड़कियों की स्पेशल कितनी सीट आ गई बताओ, 50 आ गई। अब लड़के इनकी 50 सीट आई है तो कुछ तो फौजी ले गए, कुछ सामान्य ले गए और कुछ विकलांग वगैरह ले गए। तो ऐसी स्थिति में सामान्य लड़कों के कुछ भी हाथ नहीं लगने वाली है। तो यहाँ पर, यहाँ पर जो है सीटों को लेकर असंतुलन पैदा हो गया, इसलिए अभी कुछ दिन पहले आंदोलन शुरू हुआ था राजस्थान में, तो उसको भी अपन असंतुलन की स्थिति देख सकते हैं। तो उनके जीवन स्तर की और उनके विकास की अगर मैं बात करूं तो उसमें पाए जाने वाले अंतर को ही क्या कहा जाता है, क्षेत्रीय असंतुलन कह सकते हैं। आओ और देखते हैं अपन।
क्षेत्रीय असंतुलन होने के बाद अब क्षेत्रीय असंतुलन के कुछ प्रभाव देखते हैं कि इस असंतुलन से होने वाले क्या-क्या प्रभाव है, मतलब क्या इफेक्ट देखने को मिलेंगे। अगर क्षेत्रीय असंतुलन बना रहा तो कौन सी स्थिति पैदा हो जाएगी। थोड़े थोड़े इन शब्दों को समझने का प्रयास करो, आपको दिक्कत नहीं आएगी, ठीक है। तो देखो अपन थोड़ा सा समझने का प्रयास कर ही लेते हैं। ये लो भाई देख लेंगे, चल जा, यहां से आएगा आप। क्षेत्रीय असंतुलन के प्रभाव, क्या क्या प्रभाव पड़ेंगे, ठीक है। पहली बात, पिछड़े क्षेत्रों में असंतुष्टता की भावना बड़ी तेजी से बढ़ रही है। किसकी भावना बताओ? असंतुष्टता। मतलब असंतुष्टता का मतलब लोग संतुष्ट नहीं है। लोग क्या नहीं है बताओ? संतुष्ट नहीं है। अब बताओ संतुष्ट क्यों नहीं होंगे लोग? संतुष्ट क्यों नहीं होते हैं लोग बताओ? जैसे सरकार ने किए बड़े बड़े वादे, क्या किए? बड़े बड़े वादे, हम चार लाख नौकरी देंगे। कितनी लाख नौकरी देंगे? अब भाई नौकरी बड़ी अच्छी बात है, नौकरी देंगे तो हमने वोट भी दिए भाई, वादे तो पहले ही किए जाते हैं ना, तो ठीक है। तो वादे इन पे अगर खरे नहीं उतरते हैं तब असंतुष्टता पैदा होती है। जैसे मैं कहूं कि भाई मैं रोज तुम्हारी इसी तरीके से क्लास लगाऊंगा, आप रोज जाते हो गुरुजी हमारी बोर्ड पे क्लास लगाओ, बोर्ड पे क्लास लगाओ, और मैं रोज टाल रहा हूं, कुछ बोल रहा हूं, कुछ बोल रहा हूं, तो तुम्हारे अंदर असंतुष्टता पैदा हो जाएगी। तुमसे मैं कहूंगा तो तुम संतुष्ट ही नहीं होंगे। आप कहेंगे गुरुजी ऐसे ही बोल देते हो, आप तो रोज आते हैं नहीं हो। होता है नहीं होता है? आप तो ऐसे ही बोलते हो आते हैं नहीं है, आप तो ऐसे ही बोलते हो आते हैं नहीं है। इस तरीके से दिमाग में तुम्हारे ये सेट हो जाएगा कि ये गुरुजी आप तो झूठ बोलते हैं और ऐसे ही बोल के भेज देते हैं हमें। तो इस तरीके से सरकार भी इसी बड़े स्तर पर या क्षेत्र विशेष स्तर पर भी ऐसे ही काम जब करने लग जाती है तो लोगों में असंतुष्टता की भावना पैदा हो जाती है और फिर साल और फिर सरकार को पांच साल बाद दिखाई देते हैं, सरकार पांच साल बाद तबाह हो जाती है। होता है नहीं होता है? तो जनता सबक सिखा देती है। तो इस तरीके से ये सरकार के सामने भी परिस्थिति आती रहती है। इन चीजों को तुम छोटे स्तर पे सोचा करो और फिर बड़े स्तर पर सोचा करो। आगे आओ, देखो पिछड़े क्षेत्रों में असंतुष्टता की भावना बड़ी तेजी से बढ़ रही है, क्योंकि लोग लूटने का काम कर रहे हैं, भ्रष्टाचार करने का काम कर रहे, कर रहे हैं नहीं कर रहे? सरपंच हम बना रहे लेकिन सरपंच कोई काम कर ही नहीं रहा है। सही है गलत है बताओ? तो ऐसी स्थिति है। क्षेत्रीय असंतुलन से क्षेत्रवाद की भावना को मिला है बल। क्षेत्रीय असंतुलन से अनेक क्षेत्रीय दलों को क्या हो गया? जन्म। जैसे अलग अलग दलों का जन्म कैसे हुआ वो सुनो, दलों वाला भी टॉपिक आएगा तुम्हारे। देखो भाई, जैसे कि वर्तमान में अपने यहाँ पे कोई सरपंच बन गया है, क्या बन गया?
अब सरपंच पहली बार जब बना था तो उसने पहले वाले सरपंच के जितने भी भ्रष्टाचार के कारनामे थे सबको खोल दिया भैया इसने इतने कारनामे गलत किए, लोगों का इतना जो पैसा मिलना था, इतना काम होना था, वो पूरा काम करवाया ही नहीं और पैसे खुद ने अपने घर में भर लिए, है या नहीं है? तो ऐसा क्रांतिकारी जो काम करने के लिए कोई खड़ा होता है एक व्यक्ति, जब ऐसा काम करने के लिए एक व्यक्ति खड़ा होता है तो तुम्हें विश्वास हो जाता है कि यार ये कुछ कर देगा, तो फिर वो चुनाव लड़ लेता है और जीत जाता है। अब जीतने के बाद वो पाँच साल बढ़िया काम करवाता है, बढ़िया काम करवाता है तो उसकी थोड़ी पहचान और आगे हो जाती है। तो पहचान जब आगे हो जाती है तो नेताओं वगैरह को बुलाने लग जाता है और उसको मिल जाता है टिकट। उसको क्या मिल जाता है? टिकट। और फिर वो चुनाव लड़ लेता है। क्या लड़ लेता है बताओ? चुनाव लड़ लेता है। और चुनाव लड़ने के बाद उसके और विश्वास हो जाता है लोगों को, और विश्वास होने के बाद अब वो अपनी स्पेशली दस बारह और लोग उसके साथ बड़े-बड़े नेता मिल गए, और फिर ऐसी स्थिति में वो बना लेता है अपनी अलग से क्या बताओ, पार्टी। क्या बना लेता है? पार्टी बना लेता है। तो इस तरीके से नई-नई पार्टियों का जन्म हो जाता है। इस तरीके से नई-नई पार्टियों का क्या हो जाता है? जन्म। और ऐसे हमारे, ऐसे ही हमारे भारत में अलग-अलग कई प्रकार की पार्टियों का जो है जन्म हुआ है। तो देखो, क्षेत्रीय असंतुलन से पृथकतावाद, पृथकतावाद का मतलब होता है अलग होने की जो बात है वो, तथा आतंकवादी गतिविधियों को भी क्या मिला है बताओ? बढ़ावा मिलता है। ठीक है, लोग संतुष्ट नहीं है, संतुष्ट नहीं है तो वो आंदोलन करेंगे, लड़ाई लड़ेंगे, लड़ाई लड़ेंगे तो ऐसी स्थिति में आतंकवादी गतिविधियों को बढ़ावा मिलेगा कि ये ऐसा नहीं करता है तो ऐसा कर दो, तोड़ दो, फोड़ दो, इस तरीके की भावनाएँ पैदा हो जाती है लोगों में। तो ये जो सब जो है वो क्षेत्रीय संतुलन की क्या है बताओ, इफेक्ट है, प्रभाव है। ये बात समझ में आई है नहीं आई बताओ? ठीक है, आगे आओ, आगे देखते हैं, आगे देखते हैं। ये लो भाई, अब क्या आता है, अब देखते हैं अगला। क्षेत्रीय असंतुलन के कारण भारत में क्षेत्रीय असंतुलन के प्रमुख कारण कौन-कौन से है? भारत में क्षेत्रीय असंतुलन के क्या देखने भाई कारण, ठीक है, क्षेत्रीय असंतुलन के कारण देख लेते हैं भाई। चलो यहाँ से इनको बढ़िया ढंग से मिटाएँगे अब, ठीक है। अब देखो नया सवाल आ गया अपने बीच में, यहाँ से एक सवाल तुम्हारे आएगा, इससे ध्यान रखना, जितने भी क्षेत्रीय असंतुलन के या क्षेत्रवाद के जितने भी क्वेश्चन थे वो मैंने यहाँ लिए हैं, और भी लेंगे। देखो क्षेत्रीय असंतुलन के क्या कारण, आपसे क्वेश्चन पूछ लिया जाएगा, क्षेत्रीय असंतुलन के तीन कारण बताइए। कितने कारण बताइए? तीन कारण बताइए। कौन कौन से कारण है जिससे कि क्षेत्रीय असंतुलन पैदा हो जाता है? पहला देखो, भारत एक बड़ा लोकतंत्र है। भारत एक बड़ा क्या है बताओ? लोकतंत्र है। बड़ा ही नहीं, विश्व का सबसे बड़ा है।
विश्व का सबसे बड़ा लोकतांत्रिक देश अगर पूछा जाए तो वो कौन सा है? भारत है, ठीक है। और यहाँ विभिन्नताएँ भी बड़े पैमाने पर है। क्षेत्रीय आकांक्षाओं को दबाने से क्षेत्रीय असंतुलन पैदा होता है। हमारी जो क्षेत्रीय आकांक्षाएँ हैं उनको अगर दबा दिया जाता है तो क्या पैदा हो जाता है बताओ? असंतुलन। क्या पैदा हो जाता है? हम हमारे राजस्थान में रह रहे हैं, राजस्थान में हमारी एक ही मांग है कि भैया राजस्थान में ज्यादा से ज्यादा क्या लगाई जाए? कंपनियाँ लगाई जाए। क्या लगाई जाए? कंपनियाँ। अभी जैसे कि अपनी बड़ी मांग थी पानी को लेकर, किसको लेकर बताओ? ईआरसीपी परियोजना, सुना है क्या नाम? ईआरसीपी मतलब अपन को ईआरसीपी परियोजना लाने के बाद अपने पूर्वी राजस्थान के जितने भी जिले हैं, तेरह जिले, अब तो इक्कीस जिले हो गए हैं, अब तो कितने जिले हो गए हैं, उन जिलों को पानी मिल जाएगा। मतलब अपन को जो है, अपन के ये पूर्वी राजस्थान वाले जिले हैं, इनको नहरों के द्वारा क्या मिल जाएगा? पानी मिल जाएगा। तो केंद्र सरकार से मांग की, केंद्र सरकार से मांग की, तो ऐसी स्थिति में क्षेत्र विशेष पर की जाने वाली ये बड़ी मांग थी। तो जब ये मांग पूरी नहीं होती है तो ऐसी स्थिति में लोगों में असंतुलन पैदा हो जाता है। क्या पैदा हो जाता है? और क्षेत्रीय आंदोलन पनपते हैं। तो इसके लिए बड़े पैमाने पर आंदोलन भी किए। अगला देखो, राष्ट्रीय स्तर के निर्णयों में क्षेत्रों को वजन नहीं दिया जाना भी क्षेत्रीय असंतुलन पैदा करता है। अगला है आर्थिक विकास के कारण। किसके कारण बताओ? विभिन्न क्षेत्रों के बीच असमानता पैदा होना भी क्षेत्रीय असंतुलन का क्या बनता है? बजट मत नहीं पहुंचाना, रोजगार नहीं देना, और आप अपने मन से भी लिख सकते हैं, ऐसी कोई बात नहीं है, ठीक है। अब देखते हैं अगला कारण, ठीक है, अगला सवाल देखते हैं। अब अपन क्षेत्रीय असंतुलन के कारण देख लिए, प्रभाव देख लिए, ठीक है ना। अब देख रहे, अब देखेंगे क्या बताओ उपाय, कि भैया क्षेत्रीय असंतुलन को दूर कैसे किया जा सकता है। क्षेत्रीय असंतुलन को दूर करने के कुछ बढ़िया कारण देखेंगे। है? क्या कर दो? आवाज नहीं। आ, अब देखो इधर, हाँ, लिखने के लिए क्या नहीं लिखने दे रहा वो तो मैं इसको डाल दूँगा, अपलोड कर देंगे जब जब दिल लिख लेना है ना, ठीक है। हाँ अब देखिए, अब देखो अपना इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया। अब इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आ गया, क्या है बताओ, पढ़ के बताओ।
उपाय। इतनी देर से, इतनी देर से अपन क्षेत्रीय असंतुलन पढ़ रहे हैं ना। हाँ यानी आ रही है, टेंशन ना। अब हम देखेंगे उपाय। क्या देखेंगे? उपाय। देखो क्या क्या उपाय कर सकते हैं अपन। एक क्षेत्र के लिए अपन क्या क्या उपाय सोच सकते हैं, सोच के देखिए। पहला जो कारण है, बड़ा कारण है, देखो, पिछड़े हुए क्षेत्रों के विकास के लिए विशेष प्रयास किए जाए। पिछड़े क्षेत्रों में विशेषकर क्या क्या लाई जाए बताओ? लाइट ले आएँगे तो यार बहुत कुछ हो जाएगा। यातायात संचार के साधनों का विकास किया जाए। एक तो बिजली का विकास किया जाए, यातायात के संचार के साधनों का विकास किया जाए, सड़क बनाई जाए। क्या बनाई जाए? जब एक दूसरे जो पिछड़े गांव है वो सड़क से जुड़ जाएंगे तो वहां पर साधनों का आवागमन होगा, साधनों का आवागमन होगा तो व्यापार करने लगेंगे, व्यापार करने लगेंगे तो पैसा भी आएगा, एक स्थान से दूसरे स्थान पर जाने में भी आसानी रहेगी, इससे कि व्यक्ति कमाने के लिए भी जा सकता है, उससे भी अपना जो पिछड़ापन है वो दूर होगा। अगला है पिछड़े लोगों में जनजातियों के विकास के लिए विशेष कदम उठाए जाए। जो पिछड़े लोग हैं, वे जनजाति जो लोग हैं उनके लिए क्या उठाए जाए बताओ? <clears throat> विशेष कदम। जो प्रशासनिक अधिकारी जैसे आदिवासी क्षेत्रों में नियुक्त किए जाए उन्हें विशेष क्या दिया जाए बताओ? ट्रेनिंग दी जाए, विशेष प्रशिक्षण दिया जाए और उन्हीं को नियुक्त किया जाए जो इन क्षेत्रों के बारे में थोड़ा बहुत क्या रखते हैं बताओ? ज्ञान रखते हैं। ठीक है, अगला जो कारण है केंद्रीय मंत्रिमंडल में सभी क्षेत्रों को उचित क्या दिया जाए बताओ? प्रतिनिधित्व। केंद्रीय मंत्रिमंडल का मतलब है कि जो लोकसभा है, क्या है बताओ? लोकसभा है, लोकसभा में सभी क्षेत्रों में प्रतिनिधित्व दिया जाए, उनको मंत्री बनाया जाए, उनको मंत्री परिषद में शामिल किया जाए, जिससे कि वो अपने क्षेत्र के मुद्दे उठा सके। समझ में आया? तो ऐसे काम करके इस उपाय के माध्यम से क्षेत्रीय असंतुलन को क्या किया जा सकता है? कम किया जा सकता है। ठीक है, आओ अब आगे अगला क्वेश्चन वेरी इंपॉर्टेंट। अब देखो ये सवाल शानदार है, कैसे है वो देखिए। आओ देखो, क्षेत्रीय असंतुलन क्षेत्रवाद, क्षेत्रीय असंतुलन, हाँ अरे भाई क्षेत्रीय असंतुलन किसका? क्षेत्रवाद की बात कर रहे हैं, क्षेत्रवाद की। ठीक है, क्षेत्रीय असंतुलन किसकी बात कर रहा है बताओ? क्षेत्रवाद की बात कर रहे हैं। देखो क्षेत्रीय असंतुलन क्षेत्रवाद का जनक है, व्याख्या कीजिए। इसी क्वेश्चन को दूसरे रूप में लिया जाए तो कह रहा है क्षेत्रीय असंतुलन भारत में क्षेत्रवाद का प्रमुख कारण है, इसको समझाइए। देखो उत्तर देखो, क्षेत्रीय असंतुलन क्षेत्रवाद के जनक के रूप में क्षेत्रीय असंतुलन से अभिप्राय क्या है? विभिन्न क्षेत्रों के बीच प्रति व्यक्ति क्या बताओ? आय, ठीक है, आय, साक्षरता दरों, स्वास्थ्य और चिकित्सा सेवाओं की उपलब्धता, औद्योगिकरण का स्तर आदि के आधार पर अंतर पाया जाता है। भारत में विभिन्न राज्यों के बीच बड़े पैमानों पर असंतुलन पाया जाता है। क्षेत्रीय असंतुलन ने भारत में अग्र रूप में क्षेत्रवाद को पैदा किया है। वो अग्र रूप कौन कौन से हैं उनको देखते हैं पहले। तो देखिए पहले उनको देखते हैं। देखो अगला वेरी यहीं से है, ये उसी सवाल का आंसर है, ध्यान रखना, उसी सवाल का आंसर है ये। क्या है? क्षेत्रीय विभिन्नताओं एवं असंतुलन के कारण। हाँ रुक जा। देखो बड़ा इंपॉर्टेंट सवाल है, ध्यान दो इधर, देख बात नहीं। क्षेत्रीय विभिन्नताओं एवं असंतुलन के कारण, क्षेत्रीय विभिन्नताओं असंतुलन के कारण क्षेत्रीय भेदभाव को क्या मिलता है बताओ? भारत में क्षेत्रीय असंतुलन के कारण क्षेत्रवादी भावनाओं को बल मिला। इसके कारण कई क्षेत्रों ने पृथक राज्यों की क्या कर दी बताओ? मांग, अलग अलग राज्यों की मांग की थी, जिसमें तुमने देखा होगा मणिपुर, मिजोरम, पूर्वोत्तर वाले ने तो अलग से ही मांग की थी। क्षेत्रीय असंतुलन ने क्षेत्रवादी हिंसा आंदोलनों को, आंदोलनों में तोड़ फोड़ को क्या दिया बताओ? बढ़ावा दिया। अनेक क्षेत्रीय दल क्षेत्रीय असंतुलन के कारण ही बने हैं, जो अब क्षेत्रवाद को क्या दे रहे हैं बताओ? बढ़ावा दे रहे हैं। ठीक है, इसका आंसर आप ऐसे दे सकते हैं। ठीक है, बाद में देख लेना इनको, कोई दिक्कत नहीं है। आगे आओ, अगला जो देखो क्वेश्चन नोट के रूप में देखो, नोट के रूप में एक अब अलग बात देखते हैं, नोट के रूप में एक अलग बढ़िया बात देखते हैं। देखो पढ़ो रे सवाल पढ़ो, क्षेत्रवाद के केंद्रीकरण के विरुद्ध, किसके विरुद्ध बताओ? हाँ देखो मैं बताता हूं, क्षेत्रवाद, क्षेत्रवाद के विकेंद्रीकरण के विरुद्ध क्षेत्रीय इकाइयों को अधिक शक्ति में स्वायत्तता करने के पक्ष में है, जबकि अलगाववाद, कौन सा वाद बताओ? अपने क्षेत्र को अलग करके स्वतंत्र राज्य की स्थापना की मांग करता है। ध्यान रखना, बड़ा इंपॉर्टेंट है, इसको समझो। केंद्रीकरण क्या है, कौन बताएगा?
केंद्रीकरण का मतलब होता है, जैसे ये गोला है, दिख रहा है ना गोला? बीच में है केंद्र, और इसी केंद्र के अंतर्गत शामिल हो जाना, इसी केंद्र में शामिल हो जाना, सभी व्यक्तियों का इसी केंद्र में शामिल हो जाना या शक्तियों का शामिल हो जाना क्या कहलाता है? केंद्रीकरण कहलाता है। रुक जाओ। तो इसको पूरा करते हैं, ठीक है? तो अलगाववाद से क्या अभिप्राय है ये देखो। अलगाववाद से क्या अभिप्राय है ये देखो। अलगाववाद एक राज्य से कुछ क्षेत्र को अलग अलग करके स्वतंत्र राज्य की स्थापना की मांग है, अर्थात संपूर्ण इकाई से अलग अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाए रखना रखना, रखने के लिए अलग अलग ये वाद है। अलगाववाद से अभिप्राय एक राज्य से कुछ क्षेत्र को अलग अलग करके स्वतंत्र राज्य की स्थापना की मांग, अर्थात संपूर्ण इकाई से अलग अपना स्वतंत्र अस्तित्व बनाए रखने की मांग अलग अलग अलगाववाद है। अलगाववाद का उदय उस समय होता है जब क्षेत्रवाद की भावनाएँ उग्र रूप धारण कर लेती है। ठीक है, तो रुक जा, अब देखते हैं। अब नेक्स्ट हमारी जो क्लास चलेगी वो जैसे अलगाववाद के कुछ उदाहरण और देख लो। अलगाववाद के उदाहरणों में देखो 1960 में डीएमके तथा अन्य तमिल दलों ने ये अलग करवाने के लिए आंदोलन चलाया और असम में देखो मिजो हिल के लिए जिले अलग अलग बनाने की ये मांग की गई थी। तो ये अलगाववाद के कुछ इंपॉर्टेंट उदाहरण है। ठीक है, तो इससे आगे अपन देखेंगे नेक्स्ट कल। ठीक है, तो।